आज हम आपको ऐसी भिंडी की सबजी बनाना बताएंगे, जिसे आप एक बर बनाएंगे तो बार बर बनाना पसंद करेंगे बहुत टेस्टी और बहुत ही चटपटा बनता है ये भिंडी की सबजी और इसे बनाने का जो तरीका है वह भी बहुत आसान है तो चलिए आज हम बनाते हैं भिंडी मसाला भिंडी मसाला बनाने के लिए हमने यहां 500 ग्राम भिंडी लिया है इसे हमने अच्छी तरह से 2-3 बर पानी से धो लिया है अब भिंडी को बड़े बड़े टुकडो में काट लेंगे इस बात का ध्यान रखना है कि आप जब भी भिंडी बनाते हैं तो भिंडी बनाने से थोड़ी दिर पहले इसे धो ले ताकि भिंडी का सारा पानी सूख जाए और अगर तुरंत भिंडी बनाना हो तो भिंडी धोने के बाद इसे टौवेल के उपर रख दे जिससे भिंडी का सारा पानी सूख जाएगा भिंडी का पानी सूख जाने से भिंडी चिपचिपी नहीं रहेगी भिंडी को हमने बड़े-बड़े टुकडो में काट लिया है अब इसमें हम मसाला एड़ करेंगे एक चमच काली मिर्च पाउडर डालेंगे एक चमच जीरा पाउडर डालेंगे एक चमच धनिया पाउडर डालेंगे इसके बाद इसमें एक चमच हल्दी डालेंगे अब इसमें एक चमच कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे फिर एक चमच कुटा हुआ अदरक लहसुन डालेंगे आप इसका पेश्ट भी डाल सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे प्याज और टमाटर यहां हमने दो प्याज और एक टमाटर को कद्दू कस कर लिया है इसे पीस कर भी डाल सकते हैं बस थोड़ा दरदरा होना चाहिए, महीन पेश्ट नहीं होना चाहिए सभी चीज़े डालने के बाद इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे आप अगर इस तरह से भिंडी की सबजी बनाते हैं तो जिन्हें भिंडी की सबजी पसंद नहीं है उन्हें भी यह सबजी जरूर पसंद आएगे एक बात का ध्यान रखना है कि इस समय नमक नहीं डालेंगे इस समय नमक डाल देंगे तो नमक पानी छोड़ देगा जिससे भिंडी चिपचिपी हो जाएगी भिंडी के साथ मसाला को अची तरह से मिक्स कर लिया है अब कड़ाही में तेल गरम करेंगे और इसमें पंच फोरन डालेंगे इस से भिंडी की सबजी में बहुत ही अच्छा टेश्ट आता है जब पचपोरन चटकने लगेगा तब मसाला वाला भिंडी को इस तेल में डालेंगे सारा भिंडी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चलाना है गैस का फ्लेम मिडियम रखना है मिडियम फ्लेम पर ही भिंडी और मसाला दोनों को पकाना है गैस का फिलिम हाई करेंगे तो मसाला जल जाएगा और भिंडी भी अच्छी तरह से नहीं पकेगा थोड़ी देर पकाने के बाद इसमें हम स्वाध अनुसार नमक डालेंगे और मिक्स करेंगे इसके बाद इसे ढख कर थोड़ी देर पकाएंगे दो मिनट के बाद ढखकन हटा कर भिंडी को चला लेंगे चलाने के बाद फिर इसे ढख कर पकाएंगे इसी तरह हम तब तक पकाएंगे जब तक कि भिंडी पक नहीं जाता है इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है 10-15 मिनट में ही यह पक जाता है तो देखिए भिंडी अच्छी तरह से पक गया है यह सौप्ट भी हो गया है और मसाला भी अच्छा से भुन गया है तो फ्रेंड्स आप भी इस भिंडी की सबजी को पहुत असानी से बना सकते हैं इसे बनाने में समय भी कम लगता है और स्वाद ऐसा कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे तो फ्रेंड्स मेरा यह बनाया हुआ भिंडी मसाला आपको पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बेल आइकन के साथ ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके